Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade S B. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। आज दोस्तों हम लोगों को दो ट्रेड का पोजीशन मिला था और आज हम लोग जो ट्रेड लिए हैं वो लिए हैं एक एंड प्रीमियम ग्रुप में, व्हाट्सएप प्रीमियम ग्रुप में आज हम लोग दो ट्रेड्स पे काम किए एंड अपना जो टेलीग्राम प्रीमियम ग्रुप है उसके अंदर हम लोग एक ट्रेड में काम किए। अभी मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ एनालिसिस में जाने से पहले। दोस्तों पहला कैंडल मार्केट का डिसाइड करता है कि फर्स्ट हाफ मार्केट में क्या होगा, उसके बाद ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन डिसाइड करता है कि सेकेंड हाफ मार्केट में क्या होगा। जैसे फर्स्ट हाफ मार्केट नीचे गिरा, उसके बाद यहाँ पे सेकेंड हाफ मार्केट डिसाइड हुआ, उसके बाद मार्केट ऊपर गया। अब जब मार्केट ऊपर गया, यहाँ से मार्केट में मूवमेंट ही नहीं है, मार्केट बेकार था, समझ जाओ बेकार था मार्केट। तो मैं आपको बस यही समझाना चाहता हूँ, फर्स्ट हाफ मार्केट पहला कैंडल डिसाइड करता है, second half market previous day का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन डिसाइड करता है कि मार्केट में ऊपर होगा या मार्केट नीचे होगा, ठीक है। और आज फर्स्ट हाफ मार्केट में जो होगा एंड उसको फेक ब्रेकआउट कैसा पहचानना है, फेक ब्रेकडाउन लेवल्स कैसा पहचानना है, बैंक निफ्टी के ऊपर मैं एवरी डे थंबनेल्स प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप free Telegram group channel join कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। और आज के फर्स्ट डे कैंडल क्लोजिंग भी नहीं हुआ, पांच मिनट का कैंडल भी क्लोज नहीं हुआ, यहाँ पे डिसाइड हो गया था कि मार्केट नीचे गिरेगा। तो मैं क्या किया, आज एक्सपायरी है निफ्टी फिन में नाइनटीन फाइव फिफ्टी पी का पोजीशन दिया, सिक्सटीन टू थर्टीन के between entry, twenty one, twenty eight, thirty five, fifty two complete हमारा प्रॉफिट बुकिंग। और यहाँ पे देखो सेवेंटी थ्री का हाई लगाया, इसका मतलब हमारे पूरे टारगेट अचीव हो गए। अब वेनसडे लाइव मार्केट में कैसे काम करना है, क्योंकि बैंक निफ्टी का भी एक्सपायरी है तो हम लोगों को काम करना है। अभी बैंक निफ्टी का एक्सपायरी वेनसडे के दिन अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, गैप डाउन ओपन हुआ, ट्रेड करके बेकार है, ट्रेड करके ही बेकार है, ठीक है, कुछ ट्रेड नहीं कर सकते। पर अगर ये न्यूट्रल ओपन हुआ तो पोजीशन सेलिंग है। कब तक सेलिंग है? जब तक ये वाला लेवल ऊपर के तरफ ब्रेक नहीं करता, बैंक निफ्टी सेलिंग ही जाएगा, ठीक है। एंड ये जो मुहूर्त ट्रेडिंग की कैंडल्स है ना, इसको मत पकड़ो, ये एनालिसिस के लिए काम नहीं आएंगी। एंड यहाँ पे ब्रेकआउट है, यहाँ ब्रेकडाउन लेवल है, ट्रेडेड वैल्यू का ब्रेकआउट है, ये ये ब्रेकडाउन लेवल है, ये प्रीवियस ब्रेकआउट लेवल का सपोर्ट का ये प्रीवियस ब्रेकआउट है, ये आज का उसका ब्रेकआउट का लेवल सपोर्ट है, यहाँ पे दिख रहा है यहाँ पे। और ये लो कहाँ तक लगाया, ये लो लगाया यहाँ तक। एंड याद रखो, अगर वेनसडे लाइव मार्केट में bank Nifty forty three eight fifty three का लेवल ब्रेक कर रहा है, समझना कि सेलिंग कंटिन्यू है। सेलिंग क्यों कंटिन्यू है? क्योंकि अगर आप वन आवर का कैंडल चार्ट देखो, पोजीशन ऑन सेलिंग है, यहाँ पे क्लियरली देखो पोजीशन ऑन सेलिंग है। फोर आवर्स कैंडल चार्ट देखो, सेलिंग होने वाली है। थर्टी मिनट्स में कंफर्मेशन ऑफ सेलिंग है, फिफ्टीन मिनट्स में कंफर्मेशन ऑफ सेलिंग है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि वेनसडे हम लोगों को सेलिंग देखने को मिलेगा और वेनसडे कुछ थोड़ा बहुत यहाँ पे बाइंग देखने को मिलेगा, तो भी हम लोगों को फिर थर्सडे सेलिंग देखने को मिलेगा। ये इंडिकेट कर रहा है बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी खुद इंडिकेट कर रहा है। अब जैसे आज पोजीशन बना प्रीमियम ग्रुप में, वैसे ही पोजीशन बनेगा वेनसडे, तो वेनसडे भी दूंगा मैं। याद रखिए मैं अपने प्रीमियम ग्रुप में टेलीग्राम में रेगुलर एक कॉल देता हूँ, व्हाट्सएप प्रीमियम ग्रुप में दो से तीन कॉल देने की मैं पूरी कोशिश करता हूँ। मार्केट में अपॉर्चुनिटी रहा तो ठीक है, अपॉर्चुनिटी नहीं रहा तो हम लोग अपने हिसाब से डिसाइड करेंगे। पर आप इतना याद रखना कि Monday sorry Wednesday live market में ये लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ऊपर जाने के लिए। अगर ये लेवल इंपॉर्टेंट है तो ये लेवल ज्यादा इंपॉर्टेंट है सेलिंग जाने के लिए। होगा तो अपॉर्चुनिटी ऐसे बनेगा, वरना ऐसे बनेगा। गैप अप होगा तो समझ जाना डायरेक्ट सेलिंग है, गैप डाउन हो गया तो मार्केट थोड़ा एक्सपायरी के दिन सता के हम लोगों को पोजीशन देगा दोस्तों। तो यही था मेरा अपडेट बैंक निफ्टी पे। अगर आपको एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.